सूप्रभात आदरनिय प्रधानाचारिय महोदय उप्रधानाचारिय महोदय सभी गुरुजन वेशाला प्रांगन की शोबा बढ़ा रहे मेरे सहपाथियों मैं शिवी का कक्षाचछटी की छात्रा आज गंतंत्र दीवस के इस पावन पर्व पर इस दिन के महत्व पर प्रका करूंगी आशा है आप सभी ध्यान पूर्वक्सुन मुझे प्रोत्साहित करेंगे साथियों हर वर्ष की भाती कृतग्य राश्ट्र आज 26 जनवरी को गंतंत्र दीवस मना रहा है साथियों इस गंतंत्र दीवस का अर्थ अगर शब्दों में देखा जाए तो गंतंत्र या अर्थात जनता का जनता के लिए शाशन लेकिन साथियों इस मा भारती की धरा को एक गंतंत्र आत्मक राश्ट्र बिनाने के लिए इस धरा के ऐसंखे लाडले सपूतों ने अपने प्राणों की बली दी है उनके इस अतुल्य बलीदान के कारण हमें इस पर्व को मनाने का अवसर मिला है हमारा देश सदियों की गुलामी के बाद 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजी हुकूमत से आजात तो हो गया लेकिन देश में पूर्ण स्वराज्य नहीं आ सका यानि गंतंत्रिय का आधार स्तंब हमारा आइन हमारा सम्विधान नहीं लागू हो सका साथियों स्वतंत्रता के लगभग धाई वर्ष बाद 26 जन्वरी 1950 को हमारे महापूर्शों के अथक प्रियासों से हमारे आइन हमारे सम्विधान को लागू किया वैं भारत वर्ष को एक लोगतंत्रा अत्मक राष्ट्र होने का गोरव मिला साथियों हमारे सम्विधान को बनाने में दो वर्ष 11 महा 18 दिन का समय लगा इसे बनाने में भारतिय सम्विधान के वास्तुकार भारत रत्न बाबा साहिब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का अतुल्य योगदान रहा और 26 जन्वरी 1950 से इस दीवस को गंतंत्र दीवस के रूप में मनाने का निरनेल लिया गया साथियों 1950 से लेकर अभी तक हम भारतियों ने जल थल नभ में नए नए अविस्कार कर देश को प्रगती के पत पर आगे बढ़ाया है आज भी हमारा देश निरन्तर प्रगती के पत पर अग्रस लेकिन साथियों आज भी ब्रष्टाचार भेदभाव जातिवाद हिंसा जैसी नकारातमकता हमारे देश में विद्धमान है हमें आज के दिन महज एक दिन के देश भक्त बन खुश नहीं होना चाहिए हमें विद्धार्थी जीवन से ही नैतिक मुल्यों को अपना कर राश्ट्र हित को सर्वोपरी रखना चाहिए साथियो हमारे पूर्व राश्ट्रपती एक महान वैज्यानिक भारत रत्न स्वर्गिय श्री अबुल पाकिर जैन्वल अबदिन अब्दिल कलाम साहिब ने कहा था कि अगर देश को ब्रष्टाचार मुक्त वै अच्छे ज्यान वाले लोगों का बनाना है तो समाद से जुड़े माता पिता वै सिक्षक वै विध्यार्थी अपनी भूमे का निभाएं तो बदलाव ला सकते हैं वै देश को ब्रष्टाचार वै अन्यनकारात्मक चीजों से बचा सकते हैं साथियों आज हम सबको प्रण लेना चाहिए कि हम देश को विश्व में सबसे आगे ले जाने में कोई कसर नहीं छोडेंगे वह हमारे अमर शहीदों वै महापुर्षों का बलिदान वियर्थ नहीं जाने देंगे इन्हीं चंद शब्दों के साथ मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए अपनी वानी को विराम देती हूँ जै हिन जै भारत